तो ये जो फ्लैट प्लेट कन्वर्टर की जिसकी बात मैंने एक मॉड्यूल में की थी, वो भी एक एक्टिव एब्जॉर्बर है, एक्टिव कलेक्टर है। इसका मतलब ये कि आप बाहर से बाज़ार से लेके आए, अपनी छत पे रखा है या जहाँ भी रखा है, लेकिन उसको इंटेंशनली उसको आपने ख़रीदा और फिर एब्जॉर्ब करना शुरू किया। वो बहुत ही एक्टिव सी चीज़ है। अब जो सो, सोलर सेल की जिसकी आगे जाके समझाएंगे, वो भी बिल्कुल बहुत ही एक्टिव कलेक्शन है। लेकिन उसके अलावा भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कहते हैं पैसिव कलेक्शन सिस्टम, जिसका मतलब है कि एक मरतबा कर दिया फिर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वो डिज़ाइन का वो एक इंटीग्रेटेड चीज़ होती है उसमें कि घर का डिज़ाइन ऐसा बनाया कि वो सारी जो सूरज है ज़्यादा से ज़्यादा अंदर आ सके। ये सर्दियों की बात बता रहा हूँ, गर्मियों के लिए फिर उसको मुख्तलिफ़ चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है। वो दोनों के सोल्यूशन एक बहुत ही बहुत ही अच्छा सा सोल्यूशन है, जिसको अगर समझ में आ जाए तो बहुत काफ़ी चीज़ें आसानी हो जाती हैं। बाज़ जगह बाज़ ममालिक में अब तो ये कंडीशन है, क्योंकि एनर्जी का इस्तेमाल कम से कम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो सारे जो उनकी जो कंस्ट्रक्शन डिज़ाइन है उसका अप्रूवल उसी वक्त होता है जबकि ये जो जो पैसिव एलिमेंट्स जो हैं ये उसमें डिज़ाइन में इंक्लूडेड हों कि आपने घर की डायरेक्शन कैसे लगी है। सारे घर जो है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अब बनते हैं। कैलिफोर्निया में कैलिफोर्निया में अब कोई ऐसा घर नहीं बन सकता जो ईस्ट वेस्ट में हो, सब नॉर्थ साउथ, क्योंकि सूरज जो है वो ऐसे चलता है ना, सूरज ऐसे तो नहीं चलता। तो सूरज को एब्जॉर्ब करना और छुपाना दोनों उसी वक्त हो सकता है जबकि आपकी ओरिएंटेशन घर की एक तरीके की हो। तो तो हम उसी तरह की ओरिएंटेशन पे वो सारा काम चलता है। तो वो ये Passive Solar Systems जो है उसको समझना पड़ेगा, और थोड़ा सा थोड़े सा कॉन्सेप्ट Heat Transfer का, जो आगे जाके हम फिर दोबारा इसको जब इंसुलेशन वगैरह की बात करेंगे, सेविंग की बात करेंगे, कंजर्वेशन की बात करेंगे, तो हम इसको दोबारा से रिवाइज़ करेंगे। लेकिन इस वक्त उस आइडिया को इंट्रोड्यूस कर देंगे इस मॉड्यूल के अंदर, फिर आगे जाके उसको डिटेल में बताएंगे क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो पैसिव सिस्टम जैसे मैंने लिखा हुआ है ना कि building itself acts as a storage, as an absorber and storage. पहले तो आपने एक बॉक्स लगाया ना छत पे खड़े होके कि उसमें से एब्जॉर्ब करेंगे, अब आपकी जो बिल्डिंग है वो खुद ही एब्जॉर्ब कर रही है। अब ये आप आप ज़रा लैंग्वेज देखें कि आप, आप गर्मियाँ आ रही हैं, और मैं गर्मियाँ जब आती हैं तो गर्मियों में तो फिर एब्जॉर्ब करने वाली बात तो नहीं होती है, कम से कम एब्जॉर्प्शन की बात होती है ना। तो मैं उस जगह की बात कर रहा हूँ जहाँ जहाँ सर्दी ज़्यादा हो और फिर उसके लिए हीटिंग की वगैरह की ज़रूरत हो। इसके गर्मियों का भी हिसाब किताब है जो मैं आपको समझाऊंगा।
तो ये दो तीन चीज़ें जो जो घर के अंदर डिज़ाइन के अंदर जो जिसको सब इसको चीज़ को इकोनॉमिक बनाता है वो इंसुलेशन, कलेक्शन और स्टोरेज। इंसुलेशन के अंदर की जो हीट अंदर, फॉर एग्जांपल एयर कंडीशनर भी हो आपके पास तो अंदर से जो सर्दी है वो बाहर ना जाए, या बाहर से जो गर्मी है वो अंदर ना आए गर्मियों में, या सर्दियों में जो आपने गर्मी अंदर इकट्ठा की है हीटर चला के जो कुछ भी हो वो बाहर ना जाए, वो इंसुलेशन से उसका ताल्लुक़ है। इंसुलेशन का मतलब क्या होता है कि हीट कैसे जाए, हीट जाने का मतलब Heat Transfer, उसका फिर समझना पड़ेगा कि Heat Transfer कैसे होती है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, वो जो डेफिनेशन है ना वो थोड़ी सी समझने पड़ेंगी। फिर कलेक्शन कैसे होगा कि वैसे मैंने आपको बताया ना कि ये सूरज जो है गर्मियों में ऊपर है, सर्दियों में नीचे चलता है थोड़ा सा, है ना। सर्दियों में नीचे चलेगा तो आपकी खिड़कियाँ हैं तो खिड़कियों में से सारा सूरज जो है वो अंदर आएगा। गर्मियों में ऊपर है तो ऊपर से जो है वो इतना गर्मी नीचे नहीं करेगा। और अगर आप यहाँ इस साउथ में एक दरख्त लगा लें, बड़ा सा दरख्त, अब देखें यहाँ पे तो पतझड़ में दरख्त के पत्ते तो गिर जाते हैं सारे, तो सर्दी में दरख्त के पत्ते नहीं रहे तो सूरज पूरा का पूरा अंदर। जब बाहर आई पत्ते पूरे आ गए, गर्मी आई तो बिल्कुल पूरा कवर हो गया ट्री। उससे आम का दरख्त लगा लें, लीमू का दरख्त लगा लें, कोई भी दरख्त लगा लें खिड़की के सामने, तो उससे जैसे पत्ते आते जाते रहेंगे उसी तरीके से जितनी ज़रूरत होगी सूरज की, सर्दियों में पूरी अंदर आ पूरा अंदर आ गया क्योंकि पत्ते नहीं हैं, गर्मी में पूरा छाँव उसमें आ गई क्योंकि पत्ते ही पत्ते हैं। तो ये कितना आसान सी चीज़ है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना उमूमन तो हर एक के बस की बात होनी चाहिए, लेकिन इसको रेगुलेट अगर करें कि भाई डिज़ाइन में अगर ये है तो आपको इतना टैक्स माफ़ किया जा सकता है, या इस किस्म की जो पॉलिसी वगैरह बनाते हैं उस तरह का बना सकते हैं। तो ये वो कलेक्शन का है। स्टोरेज ये है कि अब जब अगर अंदर आ गई तो उसको फिर जमा कैसे करेंगे उस हीट को। एक मरतबा अंदर आके चले आ जाए तो ठीक है, कम अज़ कम आई तो सही, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि उसको स्टोर कर किसी तरीके से किया जा सके। तो ये बहुत सारी ऐसी वो डिज़ाइन है जिससे लोग बनाते हैं, जिससे स्टोरेज भी होता है, शेडो भी होता है, सर्दियों में गर्मी होती है, गर्मियों में सर्दी होती है, सारी चीज़ें पूरी अच्छी तरीके से कन, वो कंट्रोल कर सकते हैं। अब ये देखें सूरज की शुआएँ आ रही हैं अंदर और उसके ऊपर एक दीवार लगी है जो ब्राउन, डार्क ब्राउन में दीवार है ना, उसको ट्रॉम्बे वॉल कहते हैं। ट्रॉम्बे वॉल स्टोन की होती है, मैंने अभी स्टोन की प्रॉपर्टीज़ आपको समझाई थी पिछले सेक्शन के अंदर। तो उस स्टोन के अंदर एनर्जी एब्जॉर्ब होती रहती है। अब वो एब्जॉर्ब स्टोन में होगी तो वो स्लोली एब्जॉर्ब होती है और स्लोली फिर रिलीज़ होती है। तो दिन भर में वो टेम्परेचर उसका वॉल का बढ़ता जाता है, रात को ख़त्म हो गई तो वो जो वो जो दीवार है वो बिल्कुल गर्म होती है, फिर उससे वो सारी रेडिएशन घर में जाती है और घर को फिर गर्म करती है। सर्दियों की बात बता रहा हूँ, है ना। गर्मियों में फिर वो दरख्त वाला जो केस जो मैंने आपको बताया उनको कंबाइन कर दें तो कितनी अच्छी बात होगी ना कि गर्मियों में आपको छाँव मिल गई, सर्दियों में आपको गर्मी मिल गई।
ये अब ये जो है ये Heat Transfer की जैसे मैंने बात की थी ना, ये तीजें ती, तीनों चीज़ें कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, ये तीनों सम, तीनों चीज़ें सम, समझनी पड़ेंगी, क्योंकि हम बात कर रहे हैं अंदर जब गर्मी आ गई या अंदर से जो आपने एयर कंडीशनर चलाया उसको बाहर की गर्मी से बचाएं कैसे, ये इन तीनों को समझना पड़ेगा उस चीज़ के लिए। तो कंडक्शन जो होता है वो कंडक्शन जो होता है सॉलिड्स में होता है कंडक्शन, है ना। जितनी भी चीज़ें जैसे ये है इसमें कंडक्शन होता है, बॉडी है उसमें कंडक्शन होता है, कोई भी चीज़ सॉलिड ले लें उसमें कंडक्शन होता है। तो कंडक्शन में ये होते हैं जो सॉलिड के जो एटम्स होते हैं ना वो वाइब्रेट करते रहते हैं। जितने ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे उतना वो ये गर्म हुआ, फिर ये वाइब्रेट करना शुरू हो गया, तीसरा वाइब्रेट करना शुरू हो गया, और सब फिर वाइब्रेट करते रहते हैं। तो ये इस तरह से हीट जो है एक तरीके से दूसरे तरीके से तीसरे एटम से चौथे एटम से लेके, जिसको ये जो वाइब्रेशन होते हैं इसको कहते हैं फोनॉन। तो ये जो फोनॉन यहाँ से चलते हैं वो दूसरी तरीफ दूसरी तरफ तक चले जाते हैं। तो अगर किसी कोई रॉड को आप यहाँ गर्म करेंगे ना तो आहिस्ता आहिस्ता सारी रॉड गर्म हो जाएगी इसी उससे। तो आ, इसका मतलब ये कि अब ये एक मटेरियल की खसूसियत है। इसका मतलब ये कि आप ऐसे मटेरियल इस्तेमाल करें जिसमें इतनी वाइब्रेशन ज़्यादा ना हो। जितनी ज़्यादा वाइब्रेशन होगी उतना Heat Transfer ज़्यादा होगा, अगर हीट बचानी है आपने, है ना। तो इसका मतलब मेटल्स में जो है ना, मेटल्स में बहुत वाइब्रेशन होती है ऐसी, तो मेटल्स ऑब्वियसली आप नहीं, मेटल्स को तो आपको अंदाज़ा होगा कि इधर से गर्म किया उधर से ठंडा हो गया, उधर से ठंडा किया इधर गर्म हो गया, वो तो हीट बड़ी तेज़ी से आगे पीछे चलती रहती है मेटल्स के अंदर। तो मेटल्स ना इस्तेमाल करें, कोई इंसुलेटर सिरामिक वगैरह वो इस्तेमाल करें जिसमें वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो वो बड़ी आसानी से वो हीट को रोक सकते हैं। दूसरी चीज़ है वो कन्वेक्शन है। कन्वेक्शन पानी के लिए या गैस के लिए, पानी से लिक्विड या गैस के लिए इस्तेमाल होती है, जिसमें अगर आपने नीचे वाली चीज़ गर्म की तो जब नीचे वाली चीज़ गर्म हो गई तो वो हल्की हो गई तो वह ऊपर आ गई, है ना। जब वो जैसे जैसे ऊपर आई वो ठंडी हो गई तो फिर नीचे चली गई। तो ये जो चलता रहता है ना, जैसे कभी कभी हमारे पास तूफ़ान वगैरह आते हैं ना, वो इसी तरीके से आते हैं कि जो गर्मी और ठंडी का जो चेंज होता है ना डिफरेंस में एटमॉस्फेयर के अंदर, उस वजह से ये हवा जो है ऐसे रोटेट करना शुरू करती है और साइक्लोन वगैरह जो आते हैं वो इसी चेंज की वजह से आते हैं। तो ये तो आप कप में भी आता है साइक्लोन ऐसा, अगर आप चाय का चाय के चाय में पत्ती डालें और ज़रा देखें हिलाए बगैर, तो वो नीचे से वो चाय चलेगी, ऊपर आएगी, ऊपर से चलेगी, नीचे आएगी, इस तरह से पूरा सर्कल ग्लास में डाल के देखें ताकि आपको पूरा नज़र आ सके। कुछ देर के बाद वो बिल्कुल यूनिफॉर्म, सब यूनिफॉर्म हो जाएगा। तो फिर ये कन्वेक्शन हो जाता है। तो इसको कम करने के लिए आ, ऐसा होता है कि उसमें कोई वैक्यूम डाल दें। जैसे हमें थर्मस होता है ना, थर्मस में क्या होता है, वैक्यूम होता है, तो ये गैस कोई नहीं होती, तो गैस नहीं होती तो फिर कोई कन्वेक्शन नहीं होता। तो इस तरह की चीज़ें, या कोई ऐसा रुकावट डाल दें कि वो जो हवा जो है वो पूरी ऊपर से नीचे तक ना जा सके, रुक जाए यहाँ पे, तो वो फिर कन्वेक्शन लॉसेस जो हैं वो कम होते हैं। जिस इसके बाद तफसील और मैं समझाऊंगा। रेडिएशन ये होती है कि मैं यहाँ खड़ा हूँ, अब कहीं से कोई गरम गरम सा लैंप जल रहा है और मैं बग़ैर किसी मीडियम के।
उसको उसकी उसकी मुझे सेंक आ रही है। अब जो सूरज से जैसे गर्मी आती है ना, गर्मी की बात कर रहा हूँ, ज़मीन तक के बीच में तो कोई मीडियम नहीं है, ना कोई सॉलिड है ना कोई एयर है, वो सिर्फ रेडिएशन की वजह से आ रही है। वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो यू इंफ्रारेड की बात की थी ना, वो लेके आती हैं सारी की सारी एनर्जी। तो उनको ख़त्म करने का भी एक तरीका ये होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है ना, तो जैसे थर्मस में होता है, थर्मस का भी झाँक के देखें तो अंदर बिल्कुल चमकीला होता है। उसकी वजह यह है कि जितनी भी रेडिएशन बाहर जाने की कोशिश करती है ना, वो रिफ्लेक्ट करके, जैसे लाइट रिफ्लेक्ट होती है उसी तरह इंफ्रारेड इंफ्रारेड और लाइट में कोई फ़र्क नहीं है, तब दोनों वो हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हैं, तो वो दोनों फिर वो सारी रिफ्लेक्ट हो जाती हैं और फिर सारी जब अंदर के अंदर रहती हैं। तो थर्मस में हर चीज़ गर्म रह, गर्म की गर्म रहेगी, ठंडी की ठंडी रहेगी। तो ये तीन चीज़ें जो हैं, ये चीज़ें समझने की होती हैं। अब उसके एक आखिरी चीज़ ये है कि ये जो इंसुलेशन जो है, इंसुलेशन ये होता है, उसके अंदर गैस भी ट्रैप होती है तो गैस मूव नहीं कर पाती, कन्वेक्शन नहीं होता। मटीरियल ऐसा होता है जिससे उसमें वाइब्रेशन कम होती हैं तो वो कंडक्शन नहीं होता। तो दोनों की वजह से इसकी जो इंसुलेशन है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब वो उस पर आर वैल्यू लगाते हैं, जितनी ज़्यादा आर वैल्यू होगी उतना ज़्यादा उसमें इंसुलेशन होगा। अब ये देखें, बाकी चीज़ें देख लें, ग्लास की क्या आर वैल्यू है, स्टोन की क्या आर वैल्यू है, प्लास्टिक की क्या आर वैल्यू है, नंबर देखें ज़रा आप, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री से लेके सिक्स पॉइंट टू फाइव तक के जो पॉलीथीन बोर्ड जो आता है ना, प्लास्टिक का बोर्ड आता है वो है, और इसको आप कंपेयर करें इससे, अब ये जो है आर थर्टी है, ये आया आर सिक्स और वो जो अभी मैंने दिखाया वो आर थर्टी, तो कितनी बड़ी इंसुलेशन वाली बात होती है। तो अगर ये बीच में, दीवार के बीच में किसी तरह हमारा कंस्ट्रक्शन, स्पेशली नॉर्थ में, साउथ में तो ईंटें वींटें इतनी ज़्यादा होती हैं कि ज़रा मुश्किल हो जाती है हमारी कंस्ट्रक्शन, लेकिन बाकी चीज़ें जो है ना, बाकी जगहें जो हैं वहाँ पे ऐसा हो सकता है कि लकड़ी के जो जहाँ पे मकानात बनते हैं तो बीच में ये इंसुलेशन डाल दें, तो स्पेशली जहाँ पे ज़रूरत होती है इनकी, सर्दियों वाली जगहों पे जहाँ पे लकड़ियों के घर ज़्यादा होते हैं, तो ये इस किस्म की अगर उसमें इंसुलेशन बीच में डाल दी जाए तो बहुत सारी एनर्जी की बचत हो सकती है।